नमस्कार, मैं हूं RITESH और मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं बात करूंगा हॉटस्टार की सीरीज़ स्पेशल ऑप्स के बारे में। इस सीरीज़ के क्रिएटर हैं Neeraj Pandey, डायरेक्टर हैं Neeraj Pandey और शिवम नायर। दोस्तों, ये सीरीज़ जब शुरू होती है तो हम देखते हैं जो K K Menon है यानी हिम्मत सिंह, वो रॉ के अधिकारी हैं। वो एक गैलरी में बैठे हुए हैं और उनके पास एक फ़ोन आता है, वो कहते हैं छोड़ दो। दूसरी बार फ़ोन आता है, वो कहते हैं ठोक दो। और ये देख करके आप बिल्कुल ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि K K Menon का कुछ स्पेशल आपको यहाँ देखने को मिलेगा। आगे इसी एपिसोड में संसद पे हमले का दृश्य आता है और ये दृश्य बहुत ही खूबसूरत तरीके से फिल्माया गया है। आप बिल्कुल ही समझ जाते हैं कि आगे एक बेहतरीन कहानी आप देखने वाले हैं। तो दोस्तों, ये जो K K Menon है यानी हिम्मत सिंह, उनसे पूछताछ कर रहे होते हैं दो अधिकारी, परमीत सेठी और काली प्रसाद मुखर्जी। और ये पूछताछ कर रहे होते हैं कि K K Menon ने ढेर सारा फंड खर्च किया है, किया है सरकारी, और बहुत सारे फंड इन्होंने मिसलेनियस में दिखा रखे हैं, तो इसके बारे में वो जानना चाहते हैं। और इस तरह से ये कहानी शुरू होती है, पात्रों के बारे में पता चलता है और K K Menon ये बताते हैं कि अलग-अलग देशों में अलग-अलग अफसर जो पोस्टेड हैं, और इसी बहाने उन सारे अफसरों के बारे में हमें यहाँ जानकारी मिल जाती है। जो संसद पर हमला हुआ था उसमें पांच आतंकी मारे गए थे, लेकिन जो हिम्मत सिंह है उनका कहना है कि आतंकी पांच नहीं छः थे, और ये जो छठा आतंकी है अखलाक, उसके पीछे वो करीब उन्नीस साल से पड़े हैं, उनको वो पकड़ करके लाना चाहते हैं। देखिए, ये कहानी जैसे जैसे आगे बढ़ती है, एपिसोड आगे बढ़ते हैं, कहानी और बड़ी होती चली जाती है। इसमें बहुत सारा आपको टर्स देखने को मिलता है, बहुत सारा थ्रिल है और कहानी इतनी बढ़िया तरीके से पेश की गई है कि शुरू से अंत तक आप इसमें बंधे रह जाएंगे। रियलिस्टिक दिखाने की भी बहुत सारी कोशिश की गई है। देखिए कि संसद पर हमले का दृश्य जैसे मैंने बताया बहुत अच्छे से बना है। इसके अलावा यहाँ अफजल गुरु की चर्चा होती है या मसूद अजहर का नाम लिया जाता है, या फिर मुंबई हमला हम देखते हैं जिसमें कसाब से खुद पूछताछ करते हैं हिम्मत सिंह, और फिर नोटबंदी की चर्चा होती है। और हम देखते हैं कि जब नोटबंदी की बात हो रही है तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी स्क्रीन पे दिखते हैं, टीवी स्क्रीन पे, और वो नोटबंदी का ऐलान कर रहे होते हैं। तो इन चीज़ों से बहुत ही एक रियलिस्टिक सा आपको ये लगता है कि ये कहानी है। इसके अलावा देखिए कि जो कैरेक्टर हैं बहुत अच्छे तरीके से बिल्ड किए गए हैं। K K Menon का कैरेक्टर हो या फिर दूसरे अधिकारी जो कि अलग-अलग जगहों पर हैं, उनको भी अच्छा खासा स्पेस दिया गया है, उनके बैकग्राउंड को अच्छे से समझने की कोशिश यहाँ की गई है। और देखिए कि इस पूरी चीज़ का क्रेडिट, पूरी अच्छी राइटिंग का क्रेडिट आप दे सकते हैं Neeraj Pandey को, दीपक किंगरानी को और बेनज़ीर अली फिदा को। एक्टिंग के पैमाने पे सारे कलाकार अच्छे हैं। K K Menon बिल्कुल ही अलग लेवल पे यहाँ आपको दिखते हैं, चाहे वो एक अधिकारी की भूमिका में हो या एक पति या पिता की भूमिका में, जो कि अपनी बेटी को लेकर के बहुत ज़्यादा कंसर्न्ड है और उनका हर एक्सप्रेशन, उनकी हर अदा आपको यहाँ बहुत ही अच्छी लगती है। जो अब्बास शेख हैं, दिल्ली पुलिस के अधिकारी, उनकी भूमिका में आपको दिखते हैं विनय पाठक, और अब्बास शेख भी के रूप में विनय पाठक ने भी बढ़िया काम किया है। दूसरे अन्य कलाकार में आप देखते हैं अविनाश के रूप में मुजम्मिल इब्राहिम को, या हाफिज़ अली बने हैं सज्जाद डेला फरोज, फारूक अली बने हुए हैं करण टेकर, या रूहानी है मेहर विज, बालकृष्ण है विपुल गुप्ता, जूही है सयामी खेर, और जो हिम्मत सिंह की पत्नी है वो है गौतमी कपूर, या इस्माइल बने हैं रजत कौल। ये सारे कलाकार बेहतरीन हैं, बहुत ही अच्छा इन्होंने अभिनय किया है। और बाद में हम देखते हैं कि कुछ और कलाकार यहाँ इंट्रोड्यूस किए जाते हैं, कुछ और पात्र सामने आते हैं और हमारे सामने फिर स्क्रीन पे आते हैं Sharad Kelkar और Divya Dutta. बहुत ही अच्छा अभिनय सब लोगों ने किया है। अभिनय के पैमाने पे कहीं आप कोई कमी नहीं निकाल सकते। हालांकि एक चीज़ है जिसका मैं अलग से उल्लेख करना चाहूँगा, वो यहाँ आपको दिखते हैं नूर बख्श की भूमिका में एस एम जहीर, और एस एम जहीर को बहुत दिनों के बाद पर्दे पे देखना बहुत ही अच्छा लगता है। हालांकि कहानी के में थोड़ी बहुत कुछ कमियां ज़रूर दिखती हैं, हालांकि वो कमियां दाल में नमक के बराबर ही हैं कि जैसे हम देखते हैं कि जो काली प्रसाद मुखर्जी हैं वो एक आध जगह पर बिल्कुल ही बांग्ला भाषा का प्रयोग करने लगते हैं, माथा खराब जैसे शब्दों का। तो ये ज़रूरी नहीं कि कोई भी आदमी अगर बंगाल से है तो वो किसी भी पद पे हो तो बंगला बोलेगा। या फिर हम देखते हैं कि जो K K. Menon है वो अपनी बेटी को लेकर के बहुत ज़्यादा कंसर्न है, लेकिन वो अलग ही लेवल पे चले जाते हैं, वो एक तरह से उसकी जासूसी करने लगते हैं, उसका फ़ोन हैक कर लेते हैं। तो ये भी थोड़ा सा अधिक दिखता है। या फिर जब जो जो अफसर हैं अलग अलग जगहों पर उनके इंट्रोडक्शन करवाया जा रहा है तो वो दृश्य भी आपको थोड़े से लंबे या बढ़ा चढ़ा करके दिखाया हुआ जैसा लगता है। लेकिन अगर आप दूसरे पैमाने की बात करें, जैसे सिनेमेटोग्राफी बहुत ही शानदार है। सुधीर पलसाने और अरविंद सिंह का काम यहाँ आपको ख़ास तौर पे दिखता है, जबकि विदेश के कुछ दृश्य आते हैं जैसे दुबई के या दूसरी जगहों पे, बहुत ही अच्छा कैमरा वर्क इन्होंने किया है। या फिर म्यूज़िक और बैकग्राउंड स्कोर वो भी शानदार है अभिजीत नेमलेकर का। तो दोस्तों आठ एपिसोड हैं इस सीरीज़ के, पचास मिनट के आसपास के। और देखिए कि जो एपिसोड के नाम रखने रखे गए हैं उसमें भी बहुत कल्पनाशीलता दिखाई गई है। फिल्मों के नाम पे एपिसोड के नाम रखे गए हैं, चाहे वो कागज़ के फूल हैं या शोले, अलग-अलग नाम आपको दिखते हैं। तो दोस्तों एक अच्छी कहानी अगर आप देखना चाहते हैं, एक अच्छी सीरीज़ देखने का आपका मन है तो Special Ops ज़रूर देखिएगा। बात रेटिंग की करें तो इसको पाँच में से चार अंक दिए जा सकते हैं।
Special ops के बारे में आज इतनी ही चर्चा। आगे किसी और ऐप, किसी और हॉट टॉपिक, किसी और सीरीज़ को लेकर मैं आपके सामने आऊँगा। तब तक देखिए आप मेरे वीडियोज़, मेरे चैनल को पसंद करिए। यदि सब्सक्राइब नहीं किया है अब तक तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। सब्सक्राइब यदि अभी अभी किया है तो बेल आइकन प्रेस करने के बाद ऑल भी हिट करिएगा। कुछ कहना चाहते हो तो कमेंट करिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो शेयर जरूर करिएगा। धन्यवाद।